आज की इस वीडियो में मैं बनाऊँगी पालक और methi ke pakode. सर्दियों का स्पेशल recipe. चाय के साथ गर्मा गर्म ये पकौड़े मिल जाए तो इसकी बात ही कुछ और है। एकदम स्ट्रीट स्टाइल, एकदम क्रिस्पी और स्पाइसी। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते हुए आप लाइक और शेयर कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने पालक 250 ग्राम, धो करके इसे बारीक काट लिया है। इस तरीके से छोटे छोटे पालक काट ले। यहाँ पर लिया मैंने मुट्ठी भर के मेथी, इसे धो करके क्लीन कर लिया है। अब इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। जैसे पालक काटेंगे वैसे ही मेथी को काट लेंगे। अभी दोनों को एक साथ मैंने रख लिया है काट करके। इसमें एक आलू डालेंगे। तो एक बड़े साइज़ का आलू लीजिए जिसका छिलका निकाल ले और इस तरीके से ग्रेट कर लीजिए। बिल्कुल आप देख सकते हैं पतले पतले लंबे लंबे आलू ग्रेट हो गया है यहाँ पर। तो आलू डाल देंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा बदल जाएगा और बढ़िया लगेगा। इसमें डाल देंगे बेसन लगभग 50 ग्राम या फिर यूँ समझे आधा करची। इसमें डालेंगे दो चुटकी बराबर हींग और डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। प्याज डालने के बाद में थोड़े से इसमें मसाले डाल लेते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची डालें। धनिया पाउडर एक चम्मच, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और डालेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर के और डालेंगे आठ से दस बारीक कटी हुई हरी मिर्च और डालेंगे यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डालेंगे मुट्ठी भर धनिया की पत्ती बारीक कटा हुआ। अब इसे मिक्स करेंगे। ये बहुत ज़्यादा बेसन वाला नहीं होना चाहिए, हल्का सा बेसन बाइंड होना चाहिए बस, बहुत ज़्यादा बेसन इसमें नहीं डालेंगे। अगर मिक्स करते हुए बेसन कम लगता है तो दो से तीन चम्मच बेसन आप और डाल लीजिए। आप यहाँ पर चाहे तो अजवाइन या फिर जीरा मसल करके डाल सकते हैं, पर मैं इसे सिंपल बिल्कुल प्लेन बना रही हूँ। और बिना पानी का इस तरीके से आप मसलें, इसे पानी डालेंगे तो बाद में गीला हो जाएगा, बिना पानी का मसलेंगे बिल्कुल अच्छा होगा। और इसमें डाल देंगे टेस्ट के लिए थोड़ा सा सरसों का तेल यानी कि कड़वा तेल, चम्मच से एक चम्मच डाल ले और अच्छे से मिक्स कर दे। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ये डालने से बहुत टेस्टी लगेगा। अभी बाइंड हो चुका है पालक और मेथी। अब इसके नींबू के आकार के या फिर थोड़ा बड़ा या छोटा अपने पसंद के मुताबिक इसका बॉल बना लेंगे। इस तरीके से गोल गोल बना रही हूँ मैं। आप चाहे तो इसे फ्लैट भी बना सकते हैं, चपटा भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से सभी का बॉल बना करके मैंने रख लिया है मीडियम साइज़ का। अब इसे फ्राई करना है। आप चाहे तो फ्रिज में रख के दो तीन घंटे इसको रेस्ट दे कर के भी फ्राई कर सकते हैं, गर्मा गर्म खा सकते हैं। तेल का हीट जो है बहुत ज़्यादा ना रखें और ना बहुत कम रखें, मीडियम हीट में डालें, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। अंदर तक हमें क्रिस्पी बनाना है तो लो टू मीडियम फ्लेम पर इस समय पकौड़े को डाल दे और थोड़ा सा कलर आ जाए, दो मिनट हो जाए तब करछी लगा करके पलटिए। बहुत ज़्यादा हीट तेल में रहेगा तो डालते डालते जल जाएगा, अंदर से नहीं पकेगा क्योंकि शेप मैंने गोल गोल दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है और बहुत अच्छे से पकौड़ा हमारा फ्राई हो गया है। ऊपर से एकदम क्रिस्प और साग का पकौड़ा है तो अंदर तो सॉफ्ट होगा ही। तो इस तरीके से आप पकौड़ा बनाइए और सबको एक ऑब्जर्विंग पेपर पर निकाल करके रख लीजिए और बचे हुए को इसी तरीके से हम डाल करके फ्राई कर लेंगे। तो चाय के साथ इसे शाम के टाइम में खास करके बहुत ही पसंद किया जाता है। ठंडियों के सीज़न का खास पकौड़ा, पालक और मेथी के पकौड़े। तो इस तरीके से पालक मेथी के पकौड़े बनाइए, बिल्कुल क्रिस्पी और देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। और इसे केचप या फिर सॉस के साथ इंजॉय कीजिए।